हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम Gaumutra के बारे में बात करेंगे, जो काउ का यूरिन है उसके बारे में बात करेंगे कि उसके क्या साइंटिफिक फैक्ट हैं और क्या मिथ है उसके बारे में, और क्यों इतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न, इतना ज़्यादा आफत मची हुई है। बहुत सारे लोग गौमूत्र के बारे में पूछते हैं, बहुत सारे लोग खुद भी पी लेते हैं, बहुत सारे लोगों को कुछ मॉन्क, साधु जिन्हें हम कहें सो कॉल्ड रिलीजियस पर्सन, या फिर हमारे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव भी कुछ हो सकते हैं, या कुछ धार्मिक संस्थाएँ या धार्मिक लोग ये आपको कहते मिल जाएंगे। और सोशल मीडिया पे यदि जाएंगे तो आपको बहुत सारे लोगों के उस पर वीडियो भी मिलेंगे जो आपको बोलेंगे कि भाई गौमूत्र पियो, वो एक संजीवनी है, गौमूत्र मैंने पिया कैंसर ठीक हो गया, कोई बोलेगा मेरा अल्सर ठीक हो गया, कोई बोलेगा कि मेरा आ, मतलब आ, मुझे बीमारी नहीं हुई, मुझे कोई इन्फेक्शन ठीक हो गया। तो बहुत सारे स्टेटमेंट आप सुनेंगे। और आजकल एक स्टेटमेंट आप सुन रहे हैं कि भाई मैं गौमूत्र पीता हूँ या मैं गौमूत्र पीती हूँ इसलिए मुझे कोविड नाइन्टीन नहीं हुआ। कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन तो लगभग पाँच परसेंट लोगों को ही हुआ होगा, लेकिन नाइन्टी नाइन्टी परसेंट लोग जो दुनिया में कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्टेड नहीं हुए, इसका मतलब वो सब गौमूत्र पीते हैं। तो अपने आप में ये बहुत ही stupid, nonsense, non scientific statement है, जो एक टोटली गंवारपन है। इस तरह के लोग एक धर्म को भी बदनाम करते हैं, एक जो ट्रेडिशनल nature science है उसको भी बदनाम करते हैं, और आयुर्वेद को भी इवन वो बदनाम करते हैं कि उन्हें कोई क्लिनिकली या साइंटिफिक उसके बारे में कुछ पता होता नहीं है और वो कुछ भी बकवास करते रहते हैं। उसके पीछे या तो बिजनेस होता है, या फिर लोगों का ध्यान भटकाना होता है, या फिर अपने को बहुत ज़्यादा वायरल करना होता है। उसके पीछे कोई क्लिनिकल फैक्ट नहीं होता है। तो इससे सावधान रहने की ज़रूरत है। जब आप इस तरह के लोगों को सुनें तो आप क्लिनिकल ब्रेन लगाएं, आप साइंटिफिक ब्रेन लगाएं, आप तर्क करें अपने आप से, उसके बाद ही एक्सेप्ट करें, या फिर उसके बारे में उसके एक्सपर्ट से, उस फील्ड का जो इंसान एक्सपर्ट है, जिसके पास एटलीस्ट डिग्री, मास्टर डिग्री या पीएचडी होल्डर वो हो और उसको एक एक्सपीरियंस हो उस फील्ड का, तो वो यदि आपको कुछ बताए तो फिर आप उसको कंसिडर करें। अब मैं दूसरी बात पे आता हूँ कि गौमूत्र एग्जैक्टली है क्या। जिस आ, कोई भी यूरिन, आ, किसी इंसान का भी यूरिन आप लें, उसका यदि आप नेचर देखेंगे तो वो पहली बात एसिडिक है। उसका आप पीएच देखेंगे तो उस पीएच लेवल पे कोई भी लिक्विड कंज्यूम करना एक डेंजरस प्रैक्टिस है।
क्लिनिकली बॉडी के लिए हार्मफुल है, उससे आपको अल्सरेशन हो सकता है, उससे आपको एसिडिटी हो सकती है, उससे आपको गर्ड डिस्पेप्सिया रिफ्लेक्स होगा, उससे आपको बर्निंग सेंसेशन होगी और उससे आपको बॉडी में गर्मी यानी स्वेट बढ़ेगा और गर्मी आपको ज़्यादा होगी। तो किसी भी तरह की किसी भी बीमारी में GAUMUTRA कंज्यूम करना क्लिनिकली ठीक नहीं है, क्लिनिकली गलत है। वो एक स्लो पॉइजन का काम करेगा बाद में और उसके कोई क्लिनिकल साइंटिफिक बेनिफिट नहीं होते हैं। किसी भी बीमारी ठीक करने में GAUMUTRA का कोई क्लिनिकल यूज़ है अभी तक भी किसी रिसर्च से ये साइंटिफिक प्रूव नहीं है। और गाय मूत्र का यदि आप कंपोजिशन देखें, आप जो रूटीन एग्जामिनेशन आपका होता है, GAUMUTRA आप दीजिए और लैब में आप टेस्ट कराइए, जैसे आप अपना यूरिन रूटीन कराते हैं तो आपको जब वो रीडिंग आएगी तो उससे समझ आ जाएगा कि GAUMUTRA में ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो और दूसरे मूत्रों से वो स्पेशल है। सबका मूत्र एक जैसा ही होता है लगभग। हाँ, ये बात ज़रूर ठीक है कि उसमें कुछ एंटीसेप्टिक या एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं, बट उस प्रॉपर्टी से वो कोई क्लिनिकली हीलिंग में रोल प्ले कर सकता है, ऐसा बिल्कुल भी साइंटिफिक रूप से सच नहीं है। तो इसको क्लियर समझने की ज़रूरत है। अब मैं दूसरी बात पे आता हूँ। यदि गाय इतना ही मैजिकल और एक हीलिंग संजीवनी ब्यूटी यूरिन में पास करती है, तो गाय का दूध पचास रुपये किलो बिकता है और जो गाय का दूध बेचता है किसान, वो भुखमरी में है, वो आत्महत्या कर रहा है, वो बेचारा परेशान है, वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा क्राइसिस में है। लेकिन जो गाय का यूरिन लोग सेल करते हैं, जो यूरिन बेचते हैं लोग, वो रिलीजियस स्टैंप उस पर लगा के और एक रिलीजियस पगडंडा करके वो गाय के मूत्र को तीन सौ रुपये किलो बेचते हैं। तो गाय का मूत्र तीन सौ रुपये किलो है, लेकिन वही गाय जो दूध देती है उसको लोग पचास रुपये किलो भी नहीं खरीदते हैं। तो यदि गाय मूत्र में अमृत देती है तो फिर दूध में अमृत क्यों नहीं देती? तो अब ये मेरा एक तर्क है मात्र, आप इससे समझ सकते हैं कि गाय मूत्र एक पगडंडा है, एक पॉलिटिकल मसला है ये, और लोगों का ध्यान भटकाने के लिए, लोगों को उस ट्रैक से हटाने के लिए और लोगों को मिसगाइड करने के लिए और अपने को पॉपुलर करने के लिए ये सारी चीज़ें करी जाती हैं। कहीं भी ऐसा कुछ रेफरेंस क्लिनिकली रिसर्च से आज तक हमारे सामने नहीं आया है। यदि किसी के पास कोई क्लिनिकल एविडेंस है तो मैं भी उसको पढ़ना चाहूँगा, मैं भी उसको देखना चाहूँगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। तो ये क्लियरली समझने की आवश्यकता है। अब मैं दूसरे पॉइंट पे आता हूँ कि कुछ लोगों ने वो एक्सपेरिमेंट करके दिखाया है। तो गाय के यूरिन की जो प्योरिटी है या जो क्लैरिटी है, यदि वो क्लियर दिखता है तो इसका मतलब ये नहीं हो, हो गया कि वो अमृत है और वो हीलिंग में कुछ काम करेगा। आप किसी भी यूरिन में, इवन आप अपने यूरिन में बीटाडिन सॉल्यूशन डाल दीजिए, उसके बाद वो बिल्कुल क्लियर, लिटमस क्लियर आपको दिखेगा।
तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप अपना यूरिन कंज्यूम कर लेंगे, इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप अपने यूरिन से ठीक हो जाएंगे। आपका यूरिन, आपका स्वेट, आपका म्यूकस, आपका नेजल सिक्रीशन, आपका ईयर से निकलने वाला सिक्रीशन, आपका एनस से निकलने वाला सिक्रीशन यानी स्टूल, यूरिन, ये सब बॉडी के कॉन्टामिनेटेड वेस्टेज हैं, पॉइजन हैं। इनको कंज्यूम करना अपने जीवन को खतरे में डालने वाली बात है clinically. That is the only point. और आयुर्वेद में क्लियरली लिखा गया है कि जितना एक्सक्रीशन, जितना सिक्रीशन आपका बेटर होगा बॉडी का, उतनी ही हेल्थ आपकी बेटर होगी। इसका मतलब ये है कि पंचकर्मा एक क्लीनिंग पे ध्यान देने वाला, क्लीनिंग पे जोर देने वाली प्रक्रिया है। पंचकर्मा में आपके एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स को एक्टिवेट किया जाता है और जितना भी एक्सक्रीशन यानी जितना भी वेस्टेज बॉडी के अंदर होता है उसको मैक्सिमम बाहर निकालने की कोशिश की जाती है। That is a pure Ayurveda and that is a pure Panchakarma. तो उस जिस जिस सिक्रीशन को, जिस वेस्टेज को आयुर्वेद निकालने के लिए एक प्रोसीजर करता है, उस वेस्टेज को हम कंज्यूम कैसे कर सकते हैं? That is my point. तो आप इसको इस तरीके से जरूर सोचें। Thank you very much and take care yourself.